छत्तीसगढ़ के Rajnandgaon जिले में मंगलवार को जनदर्शन के दौरान एक गंभीर मुद्दा सामने आया, जब हाई स्कूल के छात्रों ने स्कूल में शिक्षक की कमी को लेकर कलेक्टर की शिकायत की। छात्रों ने बताया कि उनके स्कूल में कई विषयों के शिक्षक नहीं हैं, जिससे उनकी पढ़ाई बाधित हो रही है। कलेक्टर ने छात्रों को जिला शिक्षा अधिकारी D E O से मिलने का निर्देश दिया, लेकिन वहां पहुंचने पर D E O ने बच्चों के ज्ञापन को अनदेखा कर उनके साथ दुर्व्यवहार किया और उन्हें जेल भेजने की धमकी दी। रोते हुए बच्चों ने मीडिया को बताया कि कैसे D E O ने उनके साथ गलत व्यवहार किया। उनके साथ मौजूद पालकों ने भी आरोप लगाया कि पिछले दो साल से स्कूल में शिक्षकों की कमी है और प्रशासन को इस बारे में कई बार अवगत भी कराया गया है, लेकिन कोई समाधान नहीं निकला। स्कूल के छात्रों ने अपने ज्ञापन में स्पष्ट किया कि यदि तीन दिनों के भीतर शिक्षकों की नियुक्ति नहीं की गई तो वे स्कूल में धरना प्रदर्शन करेंगे और स्कूल में ताला बंदी करेंगे। जिला प्रशासन ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए दो दिनों के भीतर शिक्षकों की व्यवस्था करने का आश्वासन भी दिया है। यह घटना आलीबारा स्कूल की है, जहां ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के विज्ञान और कला संकाय के लिए शिक्षक उपलब्ध नहीं है। आरती साहू नामक छात्र ने अपने साथ हुए दुर्व्यवहार का वर्णन किया, जबकि पालकों ने बताया कि बच्चों की पढ़ाई का भविष्य अधर में है। सरकार द्वारा बच्चों की शिक्षा के लिए कई योजनाएं चलाई जा रही हैं, लेकिन जमीनी हकीकत इससे बहुत दूर है।
कलेक्ट्रेट में आप आए हो, रोल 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 कलेक्ट्रेट में आप आए हो, रोते हुए निकले बाहर, क्यों?
हम लोग कलेक्टर सर के पास गए थे तो उसने सर ने ना हम लोगों को D O साहब के पास भेजा कि हम लोग दो दिन में व्यवस्था करते हैं टीचर्स की, लेकिन D O sir ने हमसे बदतमीजी से बात की, बोलते हैं ऐसी बहस मत करो, चलो जाओ यहाँ से, क्या ये सब लिखे हो एप्लीकेशन में, कौन सिखाया है तुम लोगों को लिखने के लिए, जिंदगी भर जेल के वो करोगे ना समझ आ जाएगा, ऐसे वैसे करके बोले हम लोगों को। और हमारा जो
क्या मा... क्या मांग रहे थे बेटा टीचर के?
शिक्षक दो साल हो गए एक भी टीचर्स नहीं है, तो हम लोग टीचर्स की मांग करने के लिए गए थे।
कितने टीचर नहीं हो?
एक भी इलेवन ट्वेल्थ पिछले साल से खुला है, लेकिन इलेवन को जैसे तैसे करके हम लोग पास कर ले, लेकिन ट्वेल्थ हमारा बोर्ड है और बोर्ड हमारा बेस है, तो हम लोग कैसे फाइट करेंगे उसको। तो हम लोग टीचर्स की मांग करने के लिए गए थे तो वैसे ही बोल दिया D O sir.
आपके स्कूल का क्या नाम है, कितने बच्चे हैं जिसमें पढ़ाने के लिए एक भी शिक्षक नहीं है?
हाँ, government higher secondary school Alibara से है हम लोग, और चार टीचर्स बस है, वो भी नाइन टेंथ के लिए है, इलेवन ट्वेल्थ के नहीं है वो सर मैम जो है वो।
टोटल बच्चा जनसंख्या
एक सौ साठ एक सौ साठ।
टोटल जनसंख्या कितनी है? अभी क्या चाह रहे हो?
अभी हमारे पास टीचर आ जाए ऐसे करके बोलने के लिए आए थे, लेकिन D O sir ने हमको ये सब बोल दिया।
ठीक है, आपका नाम बताओ।
आरती साहू,
अच्छा।
Twelfth bio.